नमस्कार दोस्तों, studywithhappiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज जो खबर निकल के आई है वो है उत्तर प्रदेश में दलित और पिछड़ों को कोटे में से कोटा देने की तैयारी हो रही है। दोस्तों, आपको पता होगा, चाहे कोई भी वैकेंसी निकले उसमें S C, S T, O B C इनका कैटेगरी होती है, मगर इसमें कास्ट वाइज नहीं होता है। तो दोस्तों, इसका जो एक कमेटी बनाई गई थी, हुकुम सिंह कमेटी, जिसकी सिफारिशें ये आई हैं कि ऐसे में क्या करना चाहिए। मान लीजिए ओबीसी में कोई कैटेगरी है, तो दोस्तों अगर पर्टिकुलर किसी कास्ट को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल चुका है और कुछ कास्टें ऐसी हैं जिन्हें कि बेनिफिट नहीं मिल पाया है, तो आपको कोटे में से भी कोटा दिया जाएगा। तो ये दोस्तों सभी के लिए लागू होगा, जो भी कैटेगरी के अंदर आते हैं, चाहे वो हमारे ओबीसी के हैं, एससी के हैं, एसटी के हैं। आप देख सकते हैं अभी जो ये योजना है ये कई राज्यों में चल भी रही है, जिसमें से कोटे में से कोटा दिया जाता है, जिसमें हमारे कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, बिहार। तो ये जो है दोस्तों ये काफ़ी बड़ा कदम है और ऐसे लोगों को काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगा जो अभी रिजर्वेशन के फ़ायदे से वंचित रहे हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे कि ओबीसी का जो वर्गीकरण किया गया है दोस्तों, आप देख सकते हैं पहली श्रेणी जिसमें कुर्मी, यादव, चौरसिया, दूसरी में दोस्तों कुशवाहा, शाक्य, तीसरी आप देख सकते हैं यहाँ पर वीडियो पॉज करके आप पूरा देख लीजिए कि किस तरीके से वर्गीकरण किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ओबीसी का, फिर आप देखते, देख सकते हैं अनुसूचित जाति का वर्गीकरण। यह अभी दोस्तों होना है, इसकी सिफारिशें आ गई हैं कमेटी की। तो जो हमारी पुरानी परीक्षाएं हैं जिसमें आप फॉर्म भर चुके हैं उसमें से तो ऐसा नहीं होगा, मगर जो आगामी परीक्षाएं हैं उत्तर प्रदेश की उसमें ये चीज़ आपको देखने को मिल सकती है। दोस्तों आपकी इस न्यूज़ पे क्या प्रतिक्रिया है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, मगर हाँ अपने शब्दों की गरिमा ज़रूर बनाए रखिएगा। government job से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको समय-समय पर हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर सकते हैं। जल्दी ही मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।